Hello and welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों, Downton Abbey A New Era नाम का इंग्लिश फिल्म देखा मैंने थिएटर में। यार सबसे पहली बात बता दूं, अगर आपने Downton Abbey सीरीज देखा नहीं है तो ये फिल्म देख के बिल्कुल कोई मतलब नहीं बनेगा, क्योंकि आपको समझेगा ही नहीं फिल्म में हो क्या रहा है, कौन है कैरेक्टर्स, क्यों ऐसे बातें हो रहा है, क्या कॉन्टेक्स्ट है, क्या सिचुएशन है, पास्ट कैरेक्टर्स कौन सा कौन सा है, पास्ट स्टोरीज जो बताया जा रहा है, जैसे मैथ्यू क्रॉली को वगैरह याद किया जा रहा है, कुछ नहीं समझेगा आपको अगर आपने Downton Abbey सीरीज देखा नहीं है तो। लेकिन यार मैं अपने बारे में बताऊं, I am a huge fan दोस्तों ऑफ Downton Abbey यार, एब्सोल्युटली लव this series. ये सीरीज मैं लास्ट ईयर देखने चालू किया था अमेजॉन प्राइम पे और यार आदत सा बन गया था, हैबिट हो गया था, हर दिन भाई एटलीस्ट एक एपिसोड तो देखना ही देखना है यार। मतलब सुबह उठ के आप चाय पीते हो ना यार, मैं सुबह उठ के चाय पीता था और बाद में बैठ के ये सीरीज देखता था, चाय पीते पीते ये सीरीज देखता था। और कभी कभी इतना आदत बन गया था कि यार रात को भी नींद नहीं आता था ये सीरीज देखे बगैर यार। तो एक दिन कभी कभी एक दिन दो तीन एपिसोड्स में देख लेता था या एक तो एटलीस्ट देखना ही देखना था यार। तो देख देख के पूरा का पूरा सीजन मैं खत्म किया यार, जितना भी कितना सिक्स सीजन है ना, सब कुछ एक एक करके खट फट खट फट खट फट खत्म कर दिया। I absolutely loved it यार। क्या कैरेक्टर्स है, क्या उनका स्टोरीज है, क्या उनका सिचुएशंस है, क्या एक्टिंग है और क्या ब्रिटिश इंग्लिश है, वो सुनने में ना यार एकदम मजा आया है, बहुत मजा आया। अब अगर मैं फिल्म की बात करूं, coming to this film Downton Abbey new era, यार लेट मी टेल यू, अगर आपने सीरीज देखा है, बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, तो ये फिल्म आपको ओके नॉस्टैल्जिक लगेगा, डिसेंट लगेगा, डिसेंटली गुड लगेगा। लेकिन सीरीज के मुकाबले ना ये फिल्म थोड़ा अंडरवेलमिंग सा पड़ गया यार। मतलब उतना उतना ज्यादा मजा नहीं आया जितना आपको सीरीज में आया होगा। But still nevertheless this movie does have its multiple moments. अब इस अब दोस्तों ये मूवी में होता क्या है ना, अपना जो डावेजर है played by Maggie Smith, what an actress यार, वो अपने बच्चों को बोलती है कि यार उनको एक विला मिल गया है जो फ्रांस में है। अब कौन दिया है उनको ये विला इस उम्र में, और क्या है रिश्ता जो विला ओनर के साथ इनका क्या रिश्ता है डावेजर का मैगी स्मिथ का, क्या है पूरा मतलब मामला, ये फाइंड आउट करने के लिए आधा फैमिली ग्रैंथम फैमिली फ्रांस चला जाता है उस विला की तरफ, और बाकी जो आधा फैमिली है वो वहां पे महल में रह जाता है, क्योंकि महल में एक प्रोडक्शन, फिल्म प्रोडक्शन कंपनी आता है फिल्म शूट करने के लिए, साइलेंट फिल्म शूट करने के लिए। अब उनको संभालने के लिए अपनी मैरी जो है वो पीछे रह जाती है, बाकी मतलब you know staff के साथ, हाउस होल्ड स्टाफ के साथ, जो बटलर है, फुटमैन है, शेफ है, you know उनका जो भी सर्वेंट्स वगैरह है उनके साथ महल में रहते हैं, एंड बाकी जो है वो चला जाता है फ्रांस में विला की तरफ।
अब दोस्तों ये दो पैरेलल स्टोरीज चलता है। To be very honest villa वाला स्टोरी मुझे ठीक ठाक ही लगा, बट जो फिल्म वाला स्टोरी था जहां पे फिल्म शूट हो रहा था उसमें यार कई सारे एलिमेंट्स थे जो आपको मतलब मजेदार लगेगा, ह्यूमर भी अच्छा था और बहुत सारे ऐसे इमोशंस भी था जो मतलब देखने में अच्छा मतलब एक फील आया। स्पेसिफिकली मेरे को वो पोर्शन बहुत बहुत बढ़िया लगा जहां पे स्टाफ कैसे इन्वॉल्व होता है ये फिल्म प्रोडक्शन यूनिट के साथ, एक्टर्स के साथ हो, उनके क्रू मेंबर्स के साथ हो, डायरेक्टर के साथ हो, you know एक एक हाउस होल्ड स्टाफ कैसे इन्वॉल्व होता है, कौन क्या देखभाल करता है, कौन किसका और क्या इन्वॉल्वमेंट होता है फिल्म प्रोडक्शन कंपनी में, एंड मैरी कैसा एक सेंटर स्टेज ले लेती है वहां पे, एक लीड ले लेती है वहां पे, तो वो सब देखने में बहुत बहुत मजा आया। और जो एक्टर्स थे उस फिल्म में, तो वो दो एक्टर्स, एक का नाम गाय और दूसरा वो, अ, अरे वो एक्ट्रेस का नाम मैं भूल गया यार, नाइस गुड लुकिंग गर्ल, उनका एक मैनरिज्म, उनका एक मैनरिज्म देखने में काफी मजा आया था। मतलब थोड़ी मतलब नटखट थी वो, थोड़ी एरोगेंट थी वो, बट फिर बाद में लाइन में आ जाती है, वो सब देखने में काफी मजेदार था यार। So it was all very nice. सबसे बड़ा वाव मोमेंट वो था जब डिनर टेबल कॉन्वर्सेशन जब होता है, उस डिनर टेबल में एक सीन में the staff takes over as part of the film and staff पूरा मा-, महाराजा महारानी जैसे ड्रेसअप करके आके वहां पे बैठते हैं, फिल्म शूट चल रहा है एंड सब कुछ प्रोग्रेस हो रहा है, अपना जो भी बाकी का जो अपना एक्चुअल महाराजा काउंटर्स वगैरह लॉर्ड्स वगैरह जो भी है ग्रैंथम वगैरह उन लोग पीछे बैकग्राउंड में खड़ा है यार। It was very very nice यार। एंड ऑल्सो दूसरा एलिमेंट जो इसमें अच्छा था, इसमें सबको कोई ना कोई एक लव इंटरेस्ट मिल जाता है। पैटमोर को मिल जाता है, मिसेस पैटमोर को, एंड उधर अपना वो यार मेड का नाम क्या, डेजी, डेजी को मिल जाता है एंडी। और, अ, सबसे बेस्ट तो यार म-, अपना मॉजली, मोजली को मिलता है बैक्स्टर। अरे यार वो जो एक सीन है जहां पे वो प्रपोज करता है, वो सब मेरे को बहुत बहुत बढ़िया लगा। तो ओवरऑल दोस्तों ये सब एक्चुअली आप देखोगे ना यार, ये सब वो एक नॉस्टैल्जिया सा ला देगा आपके मन में, you will start remembering the series, but overall quite enjoyable, ठीक है, ओके, नॉट बैड यार, decent. I am going with 3 stars दोस्तों। The movie ends on a very very emotional note. Um, अब क्या बोलूं यार, थोड़ा इमोशनल मोमेंट है वो, अब क्यों लोग ने वो ऐसा कंस्ट्रक्ट किया पता नहीं, बट ठीक है देख लो यार। अगर आप Downton Abbey के फैंस हैं तो आपको अच्छा गुड डिसेंट लगेगा, नॉस्टैल्जिया जरूर आएगा, बट हाँ आउटस्टैंडिंग नहीं लगेगा। You will obviously prefer the series more as compare to this film. 3 stars from my side. अगर आपने देखा Downton Abbey A New Era तो मुझे लिखकर बताना आपको ये फिल्म कैसे लगा। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, मैं पसंद आया तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। प्लस सुपर थैंक्स का ऑप्शन भी आपको मालूम है कहाँ है ना, लाइक, डिसलाइक और शेयर ऑप्शन के बाद आता है सुपर थैंक्स, तो अगर सुपर थैंक्स देना चाहते हो वो भी आप मुझे दे सकते हो। चलिए फॉर द मोमेंट टाटा।